नमस्कार बंधुओं, बहुत बहुत स्वागत अभिनंदन है आपका अपने YouTube channel Hindi By Sahadev Choudhary में। मेरे सभी प्यारे बहन भाई ठीक होंगे, सुरक्षित होंगे। क्षमा प्रार्थी हूँ, कल शाम को क्लास नहीं हो पाई क्योंकि मेरी तबीयत बहुत ज़्यादा ख़राब हो गई थी, इस वजह से। तो आज हम जो बात करेंगे, हर प्रश्न को बड़े ध्यान से और अच्छे से समझना, पूरे मन के साथ समझना है, ठीक है। तो देखिए <coughs> बात करेंगे, सबसे पहला जो प्रश्न है, आज जो भी प्रश्न लेके आया हूं वो बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न होंगे और सारे जो प्रश्न है वो वाक्य से संबंधित और कुछ विराम चिन्ह से संबंधित है, ठीक है ना। क्योंकि मैं ज्यादातर टॉपिक वाइज प्रश्न ज्यादा ले रहा हूं, जिससे कि एक ही चीज कई बार रिपीट होके अच्छे से समझ आ जाए। तो आज जो हम चर्चा करेंगे वो ज्यादातर प्रश्न अपने वाक्य के होंगे, जिसमें सरल, संयुक्त और मिश्र वाक्य की चर्चा होगी। सबसे पहले मैं आपको थोड़ा सा समझा देता हूं, वाक्य को हम दो भागों में बांट के पढ़ते हैं, एक तो अर्थ के आधार पर और एक प्रयोग या रचना के आधार पर। प्रयोग या रचना के आधार पर तीन भेद होते हैं, सरल वाक्य, संयुक्त वाक्य, मिश्र वाक्य। खम्मा गणी नीता कंवर जी, सभी का बहुत बहुत स्वागत अभिनंदन, सुप्रभात राजू मीणा जी, गुड मॉर्निंग। <coughs> आज हम जो बात करेंगे तो इस पर करने वाले हैं वाक्य पर। सरल, संयुक्त और मिश्र ये प्रयोग या रचना के आधार पर है और अर्थ के आधार पर भेद होते हैं आठ। एक आठ जो भेद होते हैं वो कौन से? विधानार्थक, निषेधार्थक, प्रश्नार्थक, विस्मयार्थक, आज्ञार्थक, इच्छार्थक, संकेतार्थक, संदेहार्थक। सरल, संयुक्त और मिश्र तीन भेद होते हैं। सरल वाक्य वे वाक्य होते हैं जिसमें एक ही उद्देश्य और एक ही विधेय होता है, पूरा वाक्य एक ही झटके में बोल जाता है, वो सरल वाक्य है। जहां एक क्या हो, जहां दो स्वतंत्र उपवाक्य किसी संयोजक से जुड़े हो, कोई किसी पर आश्रित नहीं हो, वो संयुक्त वाक्य होता है। जहां एक प्रधान उपवाक्य हो और एक या एक से अधिक आश्रित उपवाक्य हो, वो मिश्र वाक्य कहलाता है। तो आज मैं जो चर्चा करूंगा वो वाक्य रचना, वाक्य शुद्धि और कुछ टॉपिक विराम चिन्ह के होंगे, बाकी आपके जो शिक्षण विधियां और उस पर चर्चा करेंगे, ठीक है ना। हाँ, राम राम सभी को। <coughs> अरे डरते क्यों हो? एग्जाम पास आने से डरोगे तो फिर कैसे काम चलेगा? डरना नहीं है, डर के आगे ही तो जीत है। माउंटेन ड्यू पिया करो, डर के आगे जीत हो जाएगी। संयुक्त वाक्य का उदाहरण है, कौन सा संयुक्त वाक्य का उदाहरण है? बस छूट जाने के कारण मैं गांव नहीं गया। हाँ, मैं अस्वस्थ था इसलिए मन लगाकर नहीं पढ़ सका।
वह धन के अभिमान में अकड़ कर चलता है, जहाँ खेत थे वहाँ शहर बस गया। बहुत अच्छे से समझना। हम्म देखो, समझना इसमें संयुक्त वाक्य का, बस छूट जाने के कारण मैं गाँव नहीं गया, एक ही झटके में भूल गया। ये कैसा है? सरल वाक्य है। ये कैसा वाक्य होगा? सरल वाक्य होगा। ठीक है, मैं अस्वस्थ था इसलिए मन लगाकर नहीं पढ़ सका। ठीक है, मैं अस्वस्थ था। अब कुछ विद्वान कहते हैं, कुछ लोग कहते हैं कि <coughs> इसलिए से जुड़ा हुआ कोई भी वाक्य आ जाए वो मिश्र वाक्य होता है। अतः और इसलिए से जुड़ा हुआ कोई भी वाक्य आ जाए वो मिश्र वाक्य होता है। ये गलत है, ऐसा नहीं होता। ये पेपर में आया हुआ प्रश्न है, एसआई में ये पूछा हुआ है, मैं अस्वस्थ था इसलिए मन लगाकर नहीं पढ़ सका। तो कुछ विद्वान जो यूँ कहते हैं कि अतः और इसलिए से जुड़ा हुआ कोई भी वाक्य आएगा वो मिश्री होगा, तो उनके लिए ही एसआई में प्रश्न भगवान ने कृपा करके दे दिया और उनको समझा दिया कि ऐसे तुक्के मत मारा करो, बच्चों का भविष्य खराब हो जाता है। बहुत उम्मीद लगाते हैं, गलती होती है इंसान से, लेकिन उस चीज को ठोक बजा के जबरदस्ती उस पर, मुझसे कोई गलती होती है मैं स्वीकार करता हूं, मनुष्य प्रवृत्ति है, गलती होना स्वाभाविक है, लेकिन गलत करके फिर उस पर मोहर लगाना कि नहीं यही है, वो गलत है। उन्होंने क्या किया है, मैं अस्वस्थ था और मन लगाकर नहीं पढ़ सका, ऐसे लिख दिया है वाक्य को। अतः और इसलिए एक अतः का भी आया है पेपर में, वह धन के अभिमान में अकड़ कर चलता है। यह भी सरल वाक्य है कि नहीं? वह धन के अभिमान में अकड़ कर चलता है, यह भी सरल है। जहाँ वहाँ, ये जो भी ऐसे वाक्य आ जाते हैं ये मिश्र वाक्य होते हैं। कैसे वाक्य होते हैं? मिश्र वाक्य होते हैं। इसका सही उत्तर क्या होगा? विकल्प दूसरा इसका सही उत्तर होगा। कौन सा सही उत्तर होगा? विकल्प दूसरा इसका सही उत्तर होगा। क्लियर हो गया? हम्म, नीरज सोनू बहुत बहुत स्वागत, अभिनंदन, सुप्रभात। हाँ तो कोई बात नहीं, क्यों घबरा रहे हो? विकल्प दूसरा इसका सही उत्तर होगा। आगे क्रिया विशेषण उपवाक्य का उदाहरण है। क्रिया विशेषण उपवाक्य, देखो मिश्र वाक्य होता है जिसमें एक प्रधान उपवाक्य होता है, एक या एक से अधिक आश्रित उपवाक्य होते हैं। आश्रित उपवाक्य भी तीन प्रकार के होते हैं, या तो संज्ञा पे आश्रित होंगे, या विशेषण पे, या क्रिया विशेषण पे। संज्ञा आश्रित उपवाक्य होगा वो की से जुड़ा होगा, विशेषण आश्रित होगा वो जो से जुड़ा होगा, और जहाँ वहाँ जब तब ये जहाँ भी आएँगे वो क्रिया विशेषण आश्रित उपवाक्य हो जाते हैं। ठीक है, अब समझना।
हम्म है का उच्चारण स्थान तीन होते हैं, किरण बार बार है के उच्चारण स्थान तीन होते हैं, कंठ होता है, काकल्य होता है, अली जीवा होता है, ठीक है? और तथा एवं परंतु किंतु इसलिए संयुक्त में है। ऐसा ज़रूरी नहीं है, ये रटा मत करो बस। हाँ देखो, क्रिया विशेषण उपवाक्य का उदाहरण है, यदि तुम चलते तो मैं भी अवश्य चलता। यदि तुम चलते तो मैं भी अवश्य चलता। ये कैसा है? यदि तो संकेत दिया जा रहा है है ना? क्या दिया जा रहा है? संकेत दिया जा रहा है। वह धनवान है, परंतु बहुत दुखी है। वह ईमानदार है, इसलिए सबका विश्वस्त है। जो लोग साहसी होते हैं, वे सफल होते हैं। अब यहाँ पे पूछ रहा है, क्रिया विशेषण उपवाक्य कौन सा होगा? हाँ। नीलम कंवर, क्या सुनूं तुम्हारी? जो सुनाना चाह रही है उसको लिख के भेज दो ना। बार बार मेरी नहीं सुन रहे, मेरी नहीं सुन रहे। तुम्हारा अकेली का कमेंट नहीं आ रहा, सैकड़ों कमेंट एक साथ आते हैं। और मैं कमेंटों पे ध्यान दूँगा तो मैं समझाऊँगा कैसे। तो ये मत लिखा करो, मेरी सुनो, तुम्हारा जो सुनाना है उसको लिखा करो, ठीक है? कमेंट करते रहोगे, मेरी सुनो मेरी सुनो, ये लिखने की जगह है, मैंने कमेंट में जब नज़र मारी, वो जो कमेंट था वो लिखती तो वो दिख जाता और उत्तर मिलता ना। हाँ अब भी देखो, देखिए, क्रिया विशेषण उपवाक्य, यदि तो संकेतवाचक है कि नहीं, वह धनवान है परंतु बहुत दुखी है, ठीक है, वह धनवान है परंतु बहुत दुखी है, हम्म, वह ईमानदार है इसलिए सबका विश्वस्त है। जो लोग साहसी, अब जो से जुड़ा आ गया, विशेषण आश्रित हो गया, ठीक है, इसलिए वह ईमानदार है, इसलिए सबका विश्वस्त है, ठीक है ना। अब ध्यान ये रखना, किसे जुड़ा हुआ कोई भी वाक्य आएगा वो मिश्र वाक्य होगा। क्या होगा? मिश्र वाक्य होगा। हाँ, सौम्या शर्मा जी बहुत बहुत स्वागत अभिनंदन। हाँ, रॉयल पंजाबी प्रणाम, स्वागत अभिनंदन। व्यक्तित्व में प्रत्यय पूछा था, व्यक्ति संज्ञा में त्व प्रत्यय जोड़ के व्यक्तित्व बनाया गया है, ठीक है ना। हम्म। <clears throat> देखो, यदि तुम चलते, यदि तुम चलते तो मैं भी अवश्य चलता। तो यदि तो संकेतवाचक है और ये संकेत किया जा रहा है तो ये किसमें आएगा? संकेतवाचक में, इसलिए ये क्रिया विशेषण उपवाक्य होगा। कौन सा होगा? क्रिया विशेषण उपवाक्य होगा। वह धनवान है परंतु बहुत दुखी है, परंतु से जोड़ दिया, संयोजक हो गया। जब दो स्वतंत्र उपवाक्य संयोजक से जुड़े, संयुक्त वाक्य होता है। वह ईमानदार है, इसलिए सबका विश्वस्त है। ठीक है ना? वह ईमानदार है, इसलिए सबका विश्वस्त है, इसलिए से जोड़ दिया। तो इसका उत्तर कौन सा होगा? विकल्प पहला होगा। निम्नलिखित में से संज्ञा उपवाक्य कौन सा है? संज्ञा उपवाक्य। इसमें से कौन सा संज्ञा उपवाक्य है? बहुत अच्छा उदाहरण है, ध्यान से देना। हाँ मुझे देखिए इसमें। हाँ होत्रिकार का संधि क्या होगी? हाँ होत्रिकार। आप जो लिख रहे हो ना, पहले तो शुद्ध लिखा करो, जो लिख रहे हो वो अशुद्ध लिख रहे हो। अगर मुझे थोड़ा सा नॉलेज कम होना तो तुम तो क्या है, मुझे फंसा दो अच्छे से। लेकिन क्या है कि मैंने पहले ही बता दिया कि मैंने हिंदी को पढ़ा नहीं, जिया है। जो लिखते हो ना उसको अशुद्ध लिख के ना मेरी परीक्षा मत लिया करो, ठीक है। होत्रकार शुद्ध रूप में ऐसे लिखते हैं और इसमें दीर्घ स्वर संधि होती है, री और री मिलके, एक लघु री और एक लघु री। लघु री के बाद लघु री आएगी तो कौन सी री हो जाएगी? दीर्घ री हो जाएगी, और ये दीर्घ री है। क्लियर हो गया? तो ये ध्यान रखना, ठीक है। हाँ, अब देखो आगे, साधारण होते हुए भी संज्ञा उपवाक्य, तो मैंने पहले कह चुका संज्ञा उपवाक्य आ जाए तो आपको दिमाग नहीं लगाना, सीधा सा ध्यान रखना है की से जुड़ा हुआ। साधारण होते हुए भी वह बहुत व्यवहार कुशल है, एक ही झटके में बोल गया, ये सरल वाक्य है, ठीक है ना। कैसा है? सरल वाक्य। जैसा तुमने कहा उसने वैसा ही किया, ये कैसा है? क्रिया विशेषण आश्रित उपवाक्य है। कैसा है ये? क्रिया विशेषण आश्रित उपवाक्य। सांझ होते ही पक्षी घोंसलों में लौट आते हैं, ये भी कैसा है? सरल वाक्य है। कैसा है? सरल वाक्य। पड़ोसी ने कहा कि, और की से जुड़ा हुआ कोई भी वाक्य आ जाए, बिल्कुल कंफ्यूज नहीं होना, दिमाग नहीं लगाना, सीधा उत्तर देना है, ठीक है। तो इसका ध्यान रखा, लाजवाब में जवाब नहीं होगा, छाप देना इसको और इनको स्क्रीनशॉट ले लो, बहुत ही अच्छा प्रश्न है ये, ठीक है, इसका ध्यान रखना। हाँ, बहुत अच्छा प्रश्न है, ऐसे प्रश्नों का स्क्रीनशॉट ले लिया करो। ये कौन है? रामेश्वर लाल, बार बार कमेंट कर रहा है। फनी मेहरा, राम राम भैया। हाँ, अरे आगमन विधि के जनक कैसे? अरस्तु है, सही है निगमन विधि के। आगमन करके, ये मैं बहुत शॉर्ट ट्रिक्स में समझाता हूं, पूरी विधियों को एक बार में पूरा समझाऊंगा और एक बार मैंने समझा भी रखी है, ठीक है ना। आगमन के अरस्तु है, प्लेटो अलग हो जाएंगे, ठीक है ना। विकल्प चौथा इसका सही उत्तर होगा। बीमार व्यक्ति खाना धीरे धीरे खाता है, वाक्य का उद्देश्य है। अब सुनो, उद्देश्य और विधेय क्या होते हैं। कर्ता और कर्ता का विस्तारक उद्देश्य कहलाता है, बाकी का पूरा वाक्य विधेय कहलाता है। ये बात ध्यान रखना, ठीक है ना। तो बीमार व्यक्ति खाना धीरे धीरे खाता है, इस वाक्य का उद्देश्य क्या है? तो बीमार व्यक्ति, तो बीमार विशेषता बताई जा रही है व्यक्ति की, बीमार व्यक्ति, तो बीमार व्यक्ति तो क्या हो गया, उद्देश्य हो गया, क्योंकि बीमार और व्यक्ति ये दोनों मिलकर किसका बोध करा रहे, उद्देश्य का। यहां पर बीमार व्यक्ति क्या है, उद्देश्य, खाना धीरे धीरे खाता है, ये विधेय हो जाएगा। ये क्या हो जाएगा, विधेय। तो ये तो उद्देश्य हो गया। कर्ता और कर्ता का विस्तारक उद्देश्य कहलाता है, बाकी का पूरा वाक्य विधेय कहलाता है। तो इस प्रकार से आपको इसका ध्यान रखना है। तो बीमार व्यक्ति उद्देश्य, कर्ता और कर्ता का विस्तारक उद्देश्य कहलाता है। हाँ, तो मैंने बोला है ना, सारी विधि और उनके प्रतिपादकों को बहुत शॉर्ट तरीके में पूरा विस्तार से समझाऊंगा और अब कल ही समझाऊंगा। कल जो क्लास होगी इसके तुरंत बाद में आपको वो भी समझाऊंगा, ठीक है ना। ला वजह नहीं होता है, स्टडी विद तिवारी ला वजह नहीं होता, बेवजह होता है, लाजवाब होता है, जवाब नहीं, है ना। तो इसका क्या होगा, विकल्प चौथा उत्तर होगा। आगे देखिए, जो गरजते हैं वे बरसते नहीं, जो वे, उसने खाना खाया और सो गया, उसने खाना खाया और सो गया। तो जो गरजते हैं वे बरसते नहीं, तो जो से जुड़ा हुआ है वे मिश्र वाक्य होगा। जो वे, ये कैसा वाक्य हो गया, मिश्र वाक्य हो गया। उसने खाना खाया और सो गया, ये संयुक्त वाक्य हो गया। ये कैसा है, संयुक्त वाक्य है। गंगा हिमालय से निकलती है, एक ही झटके में बोल दिया इसको, ये कैसा है, सरल वाक्य है। उसके पास जो कुछ था, अब जो से जुड़ा हुआ आ गया तो ये किसमें आएगा, मिश्र वाक्य में।
किसमें आएगा? मिश्र वाक्य में। तो कैसा वाक्य पूछ रहा है? सरल वाक्य गंगा हिमालय से निकलती है, ये कैसा होगा? सरल वाक्य होगा। कारक पूछता तो अपादान कारक हो जाता। <coughs> निम्नलिखित में से अशुद्ध वाक्य है, कौन सा वाक्य अशुद्ध है पूछ रहा है। हम्म, धर्मेंद्र मौर्य भैया, हाँ टेस्ट सीरीज में जाके आप ले सकते हो, Hindi By Sahadev Choudhary के नाम से प्रयोग कर लेना। अशुद्ध वाक्य है, शायद वह उत्तीर्ण हो जाए, किसी और से सलाह लीजिए, सप्रमाण उत्तर दीजिए, यह कैसे संभव हो सकता है? क्या होगा इसका सही उत्तर? हम्म, कौन से टेस्ट के सॉल्यूशन के लिए कह रहे हो? कौन से टेस्ट के लिए बोल रहे हो? विकास कटारा कराएंगे, पीछे वाला पोर्शन पूरा रिकॉर्ड कराएंगे, आगे वाला जो पोर्शन है उसको रिकॉर्ड चलेगा, ठीक है। अब समझो यहां पे ऊट पटांग में बहुब्री समास है, हाँ ठीक है, तो अशुद्ध वाक्य है। कौन सा शुद्ध है? शायद तो वह उत्तीर्ण हो जाए, सही है। अब एक बात बताओ, किसी और से सलाह लीजिए, तो किसी और से सलाह लीजिए, तो जब सलाह लोगा तो सलाह तो किसी और से ली जाएगी, तो किसी लिखेंगे और भी लिखेंगे और सलाह भी लिखेंगे, एक साथ नहीं लिखते। किसी से सलाह लीजिए या और से सलाह लीजिए, दोनों एक साथ आएंगे क्या? या तो किसी आएगा या और से, तो किसी से सलाह लीजिए या और से सलाह लीजिए, दोनों एक साथ नहीं आ सकते, इसलिए ये अशुद्ध है। अगर इसको ऐसे लिख देता सप्रमाण सहित उत्तर दीजिए तो अशुद्ध हो जाता, सप्रमाण प्रमाण सहित हो जाएगा। कौन सा वाक्य शुद्ध है? इसमें शुद्ध वाक्य पूछ रहा है, कौन सा वाक्य शुद्ध है? उसे रस्सी बांध कर ले गए, मतलब तीन अशुद्ध है एक शुद्ध है, ये बताना है। रमेश बिश्नोई आरजे पचास, थोड़ा सा दिमाग लगा लिया करो। ताजमहल आगरा में बना है, इसमें सकर्मक कैसे करोगे? आगरा स्थान है, ताजमहल करता है, कहां इसमें कर्म? स्थानवाचक है। हम्म, देखो कौन सा वाक्य शुद्ध है? उसे रस्सी बांध कर ले जाओ, संसद में कानून व्यवस्था पर बहस हुई, यह दवा रोग को समूल से नष्ट करती है, वह घर को जा रहा है। तो देखो यहां वह घर को नहीं आएगा, ये कारक संबंधी अशुद्धि है। यह दवा रोग को समूल से, से भी कारक संबंधी अशुद्धि है। संसद में कानून व्यवस्था पर बहस हुई, बिल्कुल सही है। उसे रस्सी बाँध कर ले जाओ, नहीं होगा, उसे रस्सी से बाँध कर ले जाओ। तीनों वाक्यों में कारक संबंधी अशुद्धि है। उत्तर इसका कौन सा होगा? ये होगा। हम्म विकल्प दूसरा उत्तर होगा। निम्नलिखित में से शुद्ध वाक्य है, पूछ रहा है, कौन सा वाक्य शुद्ध है? मैंने यह घड़ी मात्र सौ रुपए में खरीदी। सोच के उत्तर देना। हम्म, सभी टेस्टों का सॉल्यूशन आपको सुबह, जो शाम को टेस्ट होता है छह बजे, उसका सॉल्यूशन सुबह, और दोपहर को बारह बजे होगा, दस नहीं बारह बजे जो टेस्ट होगा उसका सॉल्यूशन रात को नौ बजे मिलेगा, ठीक है ना? हाँ देखो, वहाँ बहुत से लोग बेहाल दशा में पड़े थे। वह क्रोध में भरकर बोला, दोनों भाई परस्पर आपस में लड़ पड़े। तो इसमें पूछ रहा है शुद्ध वाक्य कौन सा है? इसका मतलब एक शुद्ध है, बाकी अशुद्ध है। अब कौन सा अशुद्ध है ध्यान से देखो, तो कौन सा शुद्ध है? मैंने यह घड़ी मात्र सौ रुपए में खरीदी, तो इसमें तो कोई अशुद्धि नहीं है, बिल्कुल शुद्ध है। वहाँ बहुत से लोग बेहाल दशा में पड़े थे। तो एक बात बताओ, इसमें जो अशुद्धि है वो कैसी अशुद्धि है? बेहाल का मतलब ही, हाल मतलब दशा ही तो होता है। तो जब बेहाल लिख दिया तो दशा में लिखने की जरूरत है क्या? इसे कहते हैं संज्ञा संबंधी अशुद्धि। और संज्ञा संबंधी अशुद्धि के भी दो कारण होते हैं, एक अनावश्यक पद, एक अनुपयुक्त पद। तो ये अनावश्यक पद संबंधी अशुद्धि है। वह क्रोध में भरकर बोला, तो क्रोध तो भरकर ही होता है, मुट्ठी भर थोड़ी होगा। जब क्रोध होगा तो भरपूर मात्रा में ही होगा, तो वह क्रोध में बोला, ठीक है। दोनों भाई परस्पर आपस में लड़ रहे हैं। जब परस्पर लिख दिया तो आपस में लिखने की जरूरत है क्या? नहीं। जब आपस में लिख रहे हो तो परस्पर लिखने की जरूरत है क्या? नहीं। इसका मतलब विकल्प पहला बिल्कुल सही है। यदि परिश्रम किया होता तो सफलता अवश्य मिलती। वाक्य की दृष्टि से उक्त वाक्य है। कैसा वाक्य है ये? हाँ, ऊट पटांग में तत्पुरुष अमित तब होगा जब विकल्प में बहुब्री ना हो, और अधिकरण तत्पुरुष, अधिकरण तत्पुरुष होगा ऊंट पर टांग। ऊंट पटांग का समास विग्रह होता है ऊंट पर है टांग जिसकी, अर्थात बेतुका। कहते नहीं कैसी ऊट पटांग बातें कर रहे हो, बेतुकी बातें, ठीक है। तो यदि परिश्रम किया होता तो सफलता अवश्य मिलती। यदि तो ये संकेत से जुड़ा, यदि और तो से जुड़ा हुआ कोई भी वाक्य आ जाए वो क्या होता है? संकेतार्थक होता है। विधानार्थक वाक्य होता है जो सीधे अर्थ का बोध कराता है। मोहन पुस्तक पढ़ता है, सोहन फुटबॉल खेलता है, ये कैसा है? विधानार्थक। हाँ।
आज्ञार्थक में आज्ञा दी जाती है, मोहन तुम पुस्तक पढ़ो, रमेश तुम घर जाओ, अनिता तुम यहाँ बैठो। इच्छार्थक में इच्छा की जाती है, भगवान करे आप सभी सफल हो जाएं, आज तो कहीं से खाने को रसगुल्ले मिल जाएं, ये इच्छार्थक है। तो विकल्प तीसरा उत्तर होगा। निम्नलिखित में से संदेहार्थक वाक्य कौन सा है? और जरूरी नहीं इच्छार्थक में, इच्छार्थक में श्राप का भी बोध हो जाता है। आप सभी मुझे बहुत परेशान करते हो, भगवान करे तुम्हें अतिसार लग जाए, ये भी क्या है? इच्छार्थक है। हम्म। अब देखो यहां पे संदेहार्थक वाक्य कौन सा है? जो काम तुम्हें दिया गया है उसे देखो, आज शाम को शायद वर्षा हो, वह जहां रहे सुख से रहे, वह नहीं आया इसलिए हम नहीं गए। तो यहां पर पूछ रहा है संदेहार्थक, तो यहां पर संदेह किसमें जाएगा? संदेह या संभावनार्थक, शायद से जुड़ रहा है तो संदेह या संभावना का बोध हो जाएगा। निम्नलिखित में से अशुद्ध वाक्य कौन सा है ये पूछ रहा है, तो कौन सा वाक्य अशुद्ध है? वह प्रतिदिन मुझसे मिलने आता था, वह मुझसे प्रतिदिन मिलने आता था। सर्वत्र मानकीकरण करना होना चाहिए, उन्होंने मेरी बातें ध्यानपूर्वक सुनी, हम सबकी स्थितियां एक जैसी हैं। वह प्रतिदिन मुझसे मिलने आता था, बिल्कुल सही है। हम्म, उन्होंने मेरी बातें ध्यानपूर्वक सुनी, हम सबकी स्थितियां एक। तो सर्वत्र मानकीकरण, एक बार ये ऐसे पूछा था, सर्वत्र मानकीकरण करना ठीक नहीं है। तो सर्वत्र मानकीकरण का मतलब ही करना है, तो सर्वत्र मानकीकरण करना नहीं आएगा, करना और होना ये नहीं आएंगे, ये आएंगे क्या? करण का मतलब ही करना होता है। तो विकल्प दूसरा अशुद्ध है। किस वाक्य में विराम चिन्हों का प्रयोग सही है पूछ रहा है, किसमें विराम चिन्हों का प्रयोग सही हुआ है? नहीं, मैं यह नहीं कर सकता, रोको मत जाने दो, जो दंगा कर रहे थे गिरफ्तार कर लिए गए, तुम कहां गए थे?
देखो आगे, हाँ आएगी आवाज आएगी, सुनो आगे। किस वाक्य में विराम चिन्हों का प्रयोग सही है? नहीं, ये विराम चिन्ह यहां नहीं आएगा, ये यहां आएगा। रोको मत जाने दो, यहां पर ये नहीं आएगा, ठीक है ना। रोको मत जाने दो। जो दंगा कर रहे थे, जो दंगा कर रहे थे ये यहां आएगा। तुम कहां गए थे, कैसे आए और क्या चाहते हो, ये इस प्रकार से आएगा। उत्तर इसका विकल्प चौथा होगा। किस वाक्य में सही विराम चिन्ह युक्त प्रयुक्त नहीं हुए हैं? सही विराम चिन्ह प्रयुक्त नहीं हुए हैं। छी, कैसी दुर्गंध आ रही है। सूर्यकांत त्रिपाठी निराला की जूही की कली, इसमें बाई मिस्टेक लगा दिया, जूही की कली। आगे देखो, सूर्यकांत त्रिपाठी निराला की जूही की कली एक प्रसिद्ध रचना है। दिशाएं चार होती हैं, पूरब, पश्चिम। ये कौन है बार बार बबीता बसवाल क्या पूछना चाह रही हो महावत में है? हाँ तो सुनील मीणा क्या हो गया? हाँ, दुल्हन होता है महेंद्र चौधरी दुल्हन। हाँ आगे देखो, दिशाएं चार होती है, पूरब, पश्चिम, उत्तर और दक्षिण। गांधी जी ने कहा सत्य ही ईश्वर है। तो यहां पूछ रहा है नहीं हुए हैं, सही नहीं हुए। छी, कैसी दुर्गंध आ रही है। सूर्यकांत त्रिपाठी निराला उपनाम आ गया। यदि किसी कवि का उपनाम आ जाए या उसकी रचना का नाम आ जाए तो उसे इकहरे उद्धरण चिन्ह में बंद करते। किसी का कहा हुआ कथन ज्यों का त्यों आ जाए उसे द्वैरे उद्धरण चिन्ह में करते हैं। द्वैरे उद्धरण चिन्ह में जो पहला द्वैरा उद्धरण चिन्ह आता है उसे जस्ट पहले अल्प विराम का प्रयोग किया जाता है। तो यहां पर विकल्प जो पहला है ये अशुद्ध है। अब देखो आगे, मेदन आवत नहीं होता, वो गलत बोल रहे हो आप, महावत ये नहीं होगा, ठीक है। छी, कैसी दुर्गंध आ रही है। तो ये बताइए प्रश्न कर रहा है क्या? नहीं, विस्मय कर रहा है। तो इसमें विस्मय कर रहा है तो प्रश्नवाचक नहीं आएगा। प्रश्नवाचक चिन्ह का प्रयोग प्रत्यक्ष प्रश्न करने पर ही किया जाता है, ठीक है ना। हाँ, तो सूर्यकांत त्रिपाठी निराला की जूही की कली, कवि का उपनाम, रचना का नाम, इकहरा उद्धरण चिन्ह। दिशाएं चार होती हैं, हर एक के बाद में अल्प विराम आ रहा है, अंतिम अल्प विराम के स्थान पर और आ रहा है, बिल्कुल सही है। गांधी जी ने कहा, जो कहा वो दोहरे उद्धरण चिन्ह में, दोहरे उद्धरण चिन्ह में पहले दोहरे उद्धरण चिन्ह से पहले अल्प विराम आएगा, पहला विकल्प सही होगा। कौन सा वाक्य अशुद्ध है? इसमें अशुद्ध वाक्य पूछ रहा है, कौन सा वाक्य अशुद्ध है? हाँ, अब देखो आगे, आप मुझ पर भरोसा कर सकते हैं, वे आत्मसम्मान की रक्षा करना चाहते हैं, आप और मैंने मिलकर उसकी सहायता की, मैं, तुम और वह खेलेंगे। अब यहां देखो क्या होगा। हाँ तो कोई बात नहीं सुनील मीणा, तुम बार बार ये कॉपी पेस्ट क्यों करते जा रहे हो? अपच हो रही है क्या तुम्हें इन सबसे? जो पढ़ रहा चल रहा है उसको पढ़ लो ना ढंग से। आप मुझ पर भरोसा कर सकते हैं, वे आत्मसम्मान की रक्षा करना चाहते हैं, आप और मैंने मिलकर उसकी सहायता की, मैं, तुम और वह खेलेंगे। बहुत अच्छा प्रश्न है, ध्यान से और सोच के उत्तर देना, बड़े ध्यान से और सोच के इसका उत्तर देना है। हाँ, क्या होगा इसका सही उत्तर? कौन सा वाक्य अशुद्ध है? जो टेस्ट सीरीज के जिसकी तुम बार बार कमेंट कर रहे हो, कल वाले टेस्ट में नहीं थे। जो कल वाले टेस्ट में पेपर होते हैं वो रात को नौ बजे सोल्यूशन होता है उसका। अनाथनी नहीं होता, अनाथा होता है महेंद्र चौधरी। अनाथनी नहीं होता, अनाथा। महोदनी नहीं होता, महोदया। करा भी रखे। पिशाचनी नहीं होता, पिशाची होता है। ये सारे करा रखे हैं। हाँ, तो आप मुझ पर भरोसा कर सकते हैं, बिल्कुल सही है। वे आत्मसम्मान की रक्षा करने करना चाहते हैं भी सही है। आप और मैंने, आप थोड़ी आएगा, आपने और मैंने मिलकर उसकी सहायता की, तो आपने आएगा, तो विकल्प तीसरा उत्तर होगा। निम्नलिखित में से कौन सा वाक्य शुद्ध है? इसमें शुद्ध वाक्य पूछ रहा है, कौन सा वाक्य शुद्ध है? देखो, प्राय बच्चे ऐसी शरारतें अक्सर करते हैं। शुद्ध पूछ रहा है, यह मूर्ति संगमरमर पत्थर से निर्मित है, वह सबके सामने खुलेआम गाली देता है, देता रहा, दरअसल वह आया ही नहीं। देखने से पता लग रहा है इसका तो साफ साफ। हाँ, बहुत ही सरल है, आराम से इसका उत्तर दे सकते हो। प्राय बच्चे ऐसी शरारतें, जब प्राय लिख दिया तो अक्सर लिखा जाएगा क्या? नहीं। प्राय लिख दिया तो अक्सर क्यों आएगा? अक्सर प्राय एक ही बात हो गई। यह मूर्ति संगमरमर से निर्मित है, तो पत्थर लिखने की जरूरत कहां है जब संगमरमर लिख दिया तो?
हम्म। जब तीनों पुरुष होते हैं तो सबसे पहले कौन सा आता है? उत्तम पुरुष कभी भी पहले नहीं आएगा, या तो मध्यम आएगा या अन्य पुरुष आएगा। प्राय अन्य पुरुष सबसे पहले आएगा, फिर उत्तम पुरुष प्रयोग कर सकते हो, उसके बाद मध्यम। तीनों पुरुष एक साथ आ जाएं तो कभी भी उत्तम पुरुष पहले नहीं आता। मैंने, तुमने और उसने मिलकर यह कार्य किया, गलत है। तुमने, मैंने और उसने मिलकर यह कार्य किया, ये होगा, ठीक है ना, ठीक है। वह सबके सामने, जब सबके सामने लिख दिया तो खुलेआम लिखने की जरूरत कहां है? वह सबके सामने गाली देता रहा, वह खुलेआम गाली देता रहा। अनावश्यक पद संबंधी अशुद्धि, दरअसल वह आया ही नहीं। तो उत्तर इसका विकल्प चौथा होगा। अधिकार या अवसर पाकर मनमाना अंधेर करना, भावार्थ व्यक्त करने वाला मुहावरा है, कौन सा होगा? हम्म देखो कोई बात नहीं जगदीश रिठाड़िया भैया, रेगुलर प्रैक्टिस करते रहोगे सब समझ आ जाएगा। हाँ देखो आगे, हवाई किले बनाना, हवाई किले बनाने का मतलब होता है झूठी बातों से क्या करना, मूर्ख बनाना, या कहते नहीं है वो कुछ नहीं करता केवल हवाई किले बनाता है, यथार्थ कुछ नहीं होता। हम्म। हाथ कंगन को आरसी क्या, पढ़े लिखे को फारसी क्या, प्रत्यक्ष को प्रमाण की जरूरत नहीं पड़ती। चाम के दाम चलना, चाम के दाम चलना, चलाना, और आंखों में धूल झोंकना धोखा देना होता है। अब इसका सब उत्तर अलग अलग दे रहे हैं, तुक्के मार रहे हैं, कुछ बी दे रहे हैं, कुछ सी दे रहे हैं, कुछ डी दे रहे हैं। अरे चाम के दाम चलाना मतलब होता है मनमाना करना, अधिकार या अवसर पाकर मनमाना अंधेर करना मतलब होता है चाम के दाम चलाना। और जब चमड़ी के दाम चलाओगे इसका मतलब किसी भी व्यक्ति को बढ़िया तरह से ठोक पीट के उसकी चमड़ी उतारेंगे और फिर उसके क्या बनाएंगे, पैसे बनाए जाएंगे। इसका मतलब है अधिकार या अवसर पाकर मनमाना अंधेर करना। आंखों में धूल झोंकने का मतलब धोखा देना होता है, ठीक है ना। हाँ अनुराग सिपाही स्वागत है भैया। आगे देखो, अब तक पिता की कमाई पर ऐश करते रहे, जब खुद कमाना पड़ेगा तो दाने दाने को मोहताज होना। दाने दाने को मोहताज होने का मतलब होता है अत्यधिक गरीबी का सामना करना, बहुत ज्यादा गरीबी में जाना। आटे दाल का भाव पता लगना, हाथ धोकर पीछे पड़ जाना, किसी का बहुत ज्यादा पीछे पड़ जाना, हाथ पर हाथ रखकर बैठना, थाली बैठे रहना, कुछ भी नहीं करना। तो विकल्प दूसरा उत्तर होगा। विराम चिन्हों के प्रयोग से संबंधित कौन सा विवरण सही नहीं है? सही नहीं है पूछ रहा है, कौन सा विवरण सही नहीं है ये लगाना है।
कल वाली टेस्ट सीरीज का सोल्यूशन गीता जी आज रात को नौ बजे वाली में मिलेगा, है ना। कल जो टेस्ट सीरीज हुई है उसका वीडियो सोल्यूशन आज रात के नौ बजे वाली में मिलेगा। हाँ, तो इसका ध्यान रखना। मैं तुम और वह खेलेंगे, वह ये टाइपिंग में वे आएगा, मैं तुम और वे खेलेंगे। अच्छा नहीं सुन लो, कोई बात नहीं। मैं तुम और वह खेलेंगे भी शुद्ध है, मैं तुम और वे खेलेंगे भी शुद्ध है, मैं तुम और वह खेलेंगे, वह और वे, यह और ये, ये आदर के रूप में आता है। मैंने कहा वह आएगा और मैंने कहा वे आएंगे। सुन लो इसको, अगर मैं तुम और वे खेलेंगे भी शुद्ध हो जाएगा, मैं तुम और वह खेलेंगे भी शुद्ध हो जाएगा, दोनों ही शुद्ध है। मैं आदर नहीं दे रहा तो वह कह रहा हूं, आदर दे रहा हूं तो वे कह दूंगा, कोई फर्क नहीं। मैंने कहा पिताजी तू कल कहां था और पिताजी आप कल कहां थे, तो एक ही वचन है फिर भी बहुवचन में आ रहा है क्योंकि आदर के कारण। तो ये अशुद्ध नहीं है, और से जुड़ रहा है इसलिए खेलेंगे। मैं तुम या वह खेलेगा, और की जगह यह या आ जाता तब इसमें क्या आता, खेलेगा। और से जुड़ा आ रहा है तो ये किस में आएगा, हमेशा बहुवचन में आएगा। तो सही है, ये गलत नहीं है, ठीक है। पर ऐसा कोई डाउट हुआ करे तो बेझिझक पूछ लिया करो। किसी संज्ञा को संक्षेप में लिखने के लिए लाघव या संक्षेपक चिन्ह का प्रयोग किया जाता है, बिल्कुल सही है। जैसे संज्ञा है डॉक्टर, संज्ञा क्या ले ली मैंने, डॉक्टर संज्ञा ले ली, और इस डॉक्टर को मुझे किस में लिखना है, छोटे रूप में लिखना है, तो मैं इसको संक्षेपक चिन्ह का प्रयोग करके ऐसे लिख दूंगा, तो ये सही है। दूसरा देखो, द्वंद्व समास के पदों के मध्य प्राय योजक चिन्ह लगाया जाता है, प्राय लगाया जाता है, बिल्कुल सही है। हाँ हाँ, अब देखो आगे, लिखने में जब कोई शब्द छूट जाता है तब उसके स्थान पर कोष्ठक चिन्ह का प्रयोग किया जाता है, ये गलत है। उसके स्थान पर लोप चिन्ह का, या किसको कह देते, और कौन सा कर देते हैं हम इसको, हाँ कई बार हम इसके दो नाम हैं, एक तो क्या कह देते हैं त्रुटि बोधक, हंस पद भी कहते हैं त्रुटि बोधक, और इस त्रुटि बोधक को ही क्या कह देते हैं, हंस पद चिन्ह का प्रयोग करते हैं। कोष्टक चिन्ह का प्रयोग कब करते हैं, जब हम कोई वाक्य लिख रहे हैं और वाक्य को लिखते समय उसमें कोई कठिन शब्द आ जाए, उसका अर्थ लिखने के लिए हम कोष्टक चिन्ह प्रयोग करेंगे।
किसी नाटक का कोई पात्र है और उस पात्र के द्वारा जो अभिनय किया जाएगा उस अभिनय को कोष्टक में बंद करेंगे, जैसे रावण अट्टाहस के साथ कोष्टक में बंद होगा, अट्टाहस के साथ। विभीषण गुस्से के साथ, किसमें बंद होगा? गुस्से के साथ कोष्टक में। आप किसी चीज के भेद लिख रहे हो, भेदों में उसमें संख्या डाल रहे हो एक दो तीन चार, तो एक दो तीन चार को कोष्टक में बंद किया जाता है। तो ये गलत है। किसी के महत्वपूर्ण वचन उद्धृत करने के लिए अवतरण चिन्ह का प्रयोग किया जाता है, बिल्कुल सही है। तो ये भी सही था, ये भी सही था और ये भी सही था, लेकिन यहां पर तीसरा विकल्प गलत लिख रखा है, क्योंकि यहां पर अब क्या आएगा? त्रुटि बोधक या हंस पद। हम्म हाँ, उत्तम पुरुष पहले नहीं आएगा। हाँ, तत्पुरुष समास में भेद कितने करने हैं? पांच भेद हैं, ठीक है। हम्म अच्छा, ये कह रहे हो कि उत्तम पुरुष पहले कैसे आ गया चौदह में? हाँ, तो उत्तम पुरुष पहले नहीं आएगा। कहां है पहले? मैं, तुम और वह खेलेंगे, तुम, मैं और वह खेलेंगे। हाँ, हालांकि ये इतना उसमें मानते नहीं है, बाकी का आपको इसका ध्यान रखना है। तुम, मैं और वे खेलेंगे, ध्यान रखना इसका मूल रूप से है ना, पहले नहीं लेना कभी भी उत्तम पुरुष। तुम, मैं और वह खेलेंगे। आगे देखो प्रश्न क्या है। अगला प्रश्न है सोने में सुगंध होना। सोना में सुगंध होना मुहावरे का उपयुक्त भावार्थ है। तो सोना में सुगंध कब होगी? है? तो सोने में सुगंध होना मुहावरे का उपयुक्त भावार्थ है असंभव लगने वाले काम का सहजता से हो जाना। और अगर नाम ही हो किसका सोना और वो नाए ही नहीं तो उसमें कहां से सुगंध आएगी? असंभव लगने वाले काम का सहजता से हो जाना, है ना। सोने की गुणवत्ता बढ़ जाना, मनोवांछित सफलता अर्जित करना, किसी बहुत बढ़िया चीज में और अधिक विशेषता होना, सोने में सुगंध होना होता है। बिल्कुल सही है। हाँ, कहार में कौन सा प्रत्यय? आर प्रत्यय भैया कहार में। अरे मेरी परीक्षा लेने वालों तुम सुधरोगे नहीं, है ना। कह धन आर कहार होता है। कहार क्या है? एक जाति है जो डोली उठाने का और पानी भरने का काम करती है। आजकल क्या है, ये बेचारे बेरोजगार हो गए हैं। एक कहारों की दाढ़ी पड़ती है, जब आप जयपुर से सीकर जाओगे तो खाटू श्याम के लिए जो रास्ता कटा है उससे आगे जाके लेफ्ट साइड में एक ढाणी है, कहारों की ढाणी। कहार एक जाति थी जो डोली उठाने का, डोली उठाना मतलब है डाकू नहीं थे वो, कि, किसी की डोली उठा ले गए, उठा ले जाऊंगा तुझे डोली, वो नहीं, डोली उठाने वाले डाकू नहीं। जो राजा महाराजाओं की बेटी होती थी वो पहले पालकी में जाती थी और उस पालकी को उठाने के लिए एक जाति होती थी कहार। अब राजा की बेटी का हर एक साल हर दो महीने में विवाह थोड़ी होता, पच्चीस छब्बीस साल की होती, अट्ठाईस साल की होती, तब उसका विवाह होता था। तो क्या पच्चीस अट्ठाईस साल तक वो बैठे रहते? नहीं, क्या करते थे वो? पानी भरने का काम करते थे।
आजकल क्या है, ये बेरोजगार हो गए क्योंकि आजकल राजाओं की बेटियां किस में जाती हैं, मर्सिडीज में जाती हैं, हेलीकॉप्टर में जाती हैं, आजकल पालकी में नहीं जाती, क्योंकि आजकल ये खाना इतनी लग गई है, अनाप शनाप खाती हैं। पहले क्या है, मेंटेन रखती थी खुद को, आजकल इतना ज्यादा खाती हैं कि इनमें वजन हो जाता है दो दो सौ किलो। इस चक्कर में ये बेचारे कहार खुद भी चले गए, भैया हम पे नहीं उठे, तेरी बेटी हो गई है दो सौ किलो की, कौन उठाएगा। इसलिए आजकल ये जाति बेरोजगार हो गई है। कहार मतलब होता है डोली उठाने वाले या पानी भरने वाले। तो किसी बहुत बढ़िया चीज में और अधिक विशेषता होना, घर के योग्य व्यक्ति की उपेक्षा कर अन्य को सम्मान देना भावार्थ से संबंधित लोकोक्ति है। तो क्या होगा इसका? अरे अवस्था कहां से आ गई महेंद्र चौधरी? हाँ, अवस्था कहां से आ गई इसमें? पुर्तगाली का है तो अलमारी पुर्तगाली, बिल्कुल राजकुमारी बहना, अलमारी पुर्तगाली भाषा का शब्द है। गोभी है, अलमारी, ये इसी में आ जाएंगे। चाबी है। घर के योग्य व्यक्ति की उपेक्षा कर अन्य को सम्मान देना, घर का जोगी जोगना आन गांव का सिद्ध। जैसे होता है ना, घर का जो बहुत ही योग्य व्यक्ति होता है उसको कुछ नहीं गिदानते। जैसे मेरी भतीजी है और मेरी भतीजी, मैं हिंदी पढ़ाता हूं, फिर भी मुझसे जो कहती है क्या अंकल जी आपको कुछ नहीं आता हिंदी में, और उसका जो अध्यापक उसको हिंदी पढ़ाता है वो खूब अशुद्धियां करता है, मैं गोला करके बताता भी हूं कि ये गलत लिख रहा है, फिर भी कहती है आपको कुछ आता है नहीं, मेरे अध्यापक ने बताया, मेरे सर ने बताया है, सही बताया है, आपको कुछ नहीं आता, आप तो ऐसे ही मूर्ख बनाते हो बच्चों को, आपको कुछ नहीं आता हिंदी में, जबकि खूब अशुद्धियां होती है उसकी हिंदी की कॉपी में। अब उसको मैं क्या लगता हूं, घर का जोगी जोगना आन गांव का सिद्ध। बंदर क्या जाने अदरक का स्वाद, जिस चीज का स्वाद वही जान सकता है जिसने उसका उपयोग किया जाए। तो बंदर क्या जाने अदरक का स्वाद। घर की मुर्गी दाल बराबर होती है, धोबी का कुत्ता घर का ना घाट का। जो धोबी का कुत्ता होता है वो ना तो घर का होता है ना घाट का। घर के योग्य व्यक्ति की उपेक्षा कर किसी अन्य को सम्मान देना, घर का जोगी जोगना आन गांव का सिद्ध। विकल्प पहला उत्तर होगा। किसने कहा कृष्ण उत्तम दास है पर निकृष्ट स्वामी? बहुत अच्छा है, ध्यान से सुनना। हाँ अच्छा, अवन चंदेल ने बता दिया था। अरे मुझसे पूछने से पहले तो मैं उत्तर मेरे प्यारे विद्यार्थी ही दे देते, ये खुद इतने होशियार हो गए हैं। हाँ गलत ही बताएं बिल्कुल। देखो संजू कुमावत जी कह रही हैं कि सर बच्चों के लिए उनके टीचर ही सब कुछ होते हैं, चाहे वो गलत ही क्यों नहीं बताए। अब आप, आप अपने बच्चे को अगर कोई चीज होमवर्क करा रहे हो और आपके अध्यापक ने गलत कर दिया, काट के आप सही करोगे तो बच्चा यही कहेगा कि आपको कुछ आता जाता है नहीं, मेरा गलत और करवा रही हो, मेरे अध्यापक ने बताया बिल्कुल सही बताया है। देखो सी नहीं हो सकता, अरे उसमें सी नहीं होगा। घर की मुर्गी दाल बराबर, घर के व्यक्ति की उपेक्षा कर अन्य को, ये घर की मुर्गी दाल बराबर का मतलब होता है घर का व्यक्ति क्या होता है, सामान्य रूप में होता है, विशेष नहीं हो सकता।
किसने कहा प्रश्न उत्तम दास है पर निकृष्ट स्वामी? ग्रीन व बर्चेना ने कहा है कि जो प्रश्न है वो उत्तम दास है और निकृष्ट स्वामी। तो दो बातें आ रही हैं तो दो व्यक्ति कहेंगे, दो व्यक्ति कौन कौन कहेंगे? ग्रीन व बर्चेना। प्रश्न उत्तम दास है, एक व्यक्ति कह रहा है, दूसरा कह रहा है पर निकृष्ट स्वामी। इसके लिए दास और स्वामी कौन हो गए? ग्रीन और बर्चेना, दोनों दास और स्वामी थे, इसलिए उत्तर दूसरा होगा। किसने कहा श्यामपट्ट चौक का प्रयोग किए जाने के लिए केवल काली सतह नहीं है वरन पाठ का विकास करने के लिए सक्रिय साधन है। देखो कितनी अच्छी बात कही है कि श्यामपट्ट और जो चौक है, श्यामपट्ट और चौक का प्रयोग किए जाने के लिए केवल काली सतह नहीं है, श्यामपट्ट जो है वो है चौक का प्रयोग करने के लिए वो केवल एक काली सतह नहीं है वरन पाठ का विकास करने के लिए सक्रिय साधन है। आप जो भी पठन कर रहे हो उसका विकास उस चौक के माध्यम से और उस श्यामपट्ट के माध्यम से होगा। तो ये किसने कहा? सिम्पसन ने, कैनेडी ने, रॉबर्ट मेगर ने, हर्बर्ट ने। हम्म, क्या होगा इसका? श्यामपट्ट चौक का प्रयोग, बिल्कुल श्यामपट्ट चौक का प्रयोग किए जाने के लिए केवल काली सतह नहीं वरन पाठ का विकास करने के लिए सक्रिय साधन है। ये कैनेडी ने है। कैनेडी, कैनेडी किसने कहा था? ये कैनेडी ने। राजस्थान के प्रथम खुला विश्वविद्यालय को किस वर्ष से कोटा विश्वविद्यालय के स्थान पर वर्धमान महावीर खुला विश्वविद्यालय कोटा के नाम से जाना गया? पहले इसको केवल कोटा विश्वविद्यालय कहते थे, लेकिन बाद में इसका नाम बदल के क्या कर दिया? वर्धमान महावीर खुला विश्वविद्यालय कोटा के नाम से कर दिया। कब कर दिया? दो बार कर दिया, दोबारा कर दिया उसको। पहले कोटा विश्वविद्यालय था, फिर उसको दोबारा, मतलब दो बार, दो बार कहां आ रहा है? दो दो, दो हजार दो में। कब कर दिया? 2002 में कर दिया। ये पांच वाले पांच कैसे उत्तर दे रहे हो तुम? पांच नहीं है, दो दो। कोटा विश्वविद्यालय को दो बार कर दिया, दोबारा बदल के क्या कर दिया? वर्धमान महावीर खुला विश्वविद्यालय 2002 में कर दिया। हिंदी भाषा शिक्षण में नैदानिक जांच, जिसे डायग्नोस्टिक टेस्ट कहते हैं, किन किन भाषा कौशलों में छात्रों की गलतियों की पहचान हेतु की जाती है? डायग्नोस्टिक देखते हो ना, डायग्नोस्टिक सेंटर लिखा रहता है जहां पे। अब ये चीज डायग्नोस्टिक टेस्ट से समझ आ रही होगी, नैदानिक जांच से नहीं समझ आ रही होगी। डायग्नोस्टिक टेस्ट किन किन भाषा कौशलों में छात्रों की गलतियों की पहचान हेतु सुनना, बोलना एवं लिखना, पढ़ना, सभी के लिए सुनना, बोलना, पढ़ना, लिखना। सोनोग्राफी करवाने जाते हो तो पेट की सारी समस्या, सारी बीमारी, सारी कहानी, सारी कुछ जानकारी मिल जाती है डायग्नोस्टिक सेंटर पर। मिलती है नहीं मिलती? तो सारी है, सुनना, बोलना, पढ़ना, लिखना, ये सब इसमें आ जाएगी।
बहुत बहुत धन्यवाद स्टडी गार्डन, मिल गई, मिल जाएगी सबको बुक, थोड़ा सा समय लगेगा। आगे देखो, गृह कार्य के संबंध में अमनोवैज्ञानिक कथन है कि, गृह कार्य के संबंध में जो अमनोवैज्ञानिक कथन है वो क्या है? शिक्षक अधिक गृह कार्य देते हैं, छात्रों को गृह कार्य के कारण खेलने के लिए समय नहीं मिलता, अभिभावक गृह कार्य पूरा करवाने का उत्तरदायित्व तो अपने ऊपर लेते हैं, कोई नहीं। तो इसमें पहला इसमें बैठ रहा है क्या? विकल्प पहला, शिक्षक अधिक गृह कार्य देते हैं, ये हमें मनोवैज्ञानिक कथन मिल रहा है क्या? नहीं। गृह कार्य के संबंध में अमनोवैज्ञानिक कथन है, तो ये तो छात्रों को गृह कार्य के कारण खेलने के लिए समय नहीं मिलता, अभिभावक गृह कार्य पूरा करवाने का उत्तरदायित्व अपने ऊपर लेते हैं, तो ये तो चीज बिल्कुल इस चीज से मतलब ही नहीं रखती है, इन चीजों का क्या लेना देना। इसमें अमनोवैज्ञानिक कथन है कि शिक्षक अधिक गृह कार्य देते हैं और अधिक गृह कार्य देने के कारण बच्चा अपने खेल कूद का समय और बाकी का जो समय है उसका सदुपयोग नहीं कर पाता और उनके ऊपर प्रेशर बन जाता है केवल गृह कार्य करने का। आपने देखा होगा कई बच्चे ऐसे होते हैं, अगर उनका गृह कार्य नहीं होता तो वो फिर भयभीत होते रहते हैं, डरते रहते हैं। और कई बच्चे तो ऐसे होते हैं कि स्कूल से आके घर तब घुसते हैं जब घर की सीढ़ी पे बैठ के गृह कार्य करते हैं। ऐसे मेरी एक भतीजी है, उसमें गृह कार्य का इतना दबाव रहता है कि जैसे ही वो स्कूल से आएगी तो स्कूल से आने के बाद घर के गेट में नहीं घुसती अंदर, उससे पहले सीढ़ियों पर ही बैठ जाती है और पहले पूरा गृह कार्य करती है फिर अंदर घुसती है। हम उसको खूब समझाते हैं कि बेटा अंदर आकर आराम से कर ले, नहीं मैं तब तक नहीं घुसूंगी, नहीं तो मुझे कल सर मारेंगे, मुझे मैम पीटेगी, मुझे डांटेगी, मुझे मेरी मुझे खड़े खड़ा करके मेरी बेइज्जती होगी, मैं घर तब तक नहीं घुसूंगी। उन लोगों पे इतना भयभीत हो जाते हैं और ऐसा कभी भयभीत बच्चों को नहीं करना चाहिए। बच्चों को खुली किताब की तरह स्वतंत्र रखना चाहिए। वो जो कर रहा है उस पर किसी प्रकार का दबाव नहीं होना चाहिए, नहीं तो उनकी इच्छाएं दब जाती हैं, दमित हो जाती हैं इच्छाएं। तो शिक्षक अधिक का कार्य देते हैं मनोवैज्ञानिक। छात्र की भाषा शिक्षण में कमजोरी के कारणों या अधिगम की कठिनाई के कारणों की जानकारी किसके माध्यम से की जाती है? कल मैं आपको सारे के सारे जितने भी आपके महत्वपूर्ण विधि और प्रवर्तक हैं, उनके प्रतिपादक हैं, कल कराऊंगा ये प्रश्न होने के बाद, ठीक है ना। कल बताऊंगा सारे, आप कैसे याद रख सकते हो सबको। हाँ, शिक्षण विधियों की मैराथन लेके आएंगे, शिक्षण विधियां और काव्य शास्त्र, शिक्षण विधि और शब्द शक्ति की एक साथ पूरी, एक बार पहले पूरी पढ़ा देने के बाद। छात्र की भाषा शिक्षण में कमजोरी के कारणों या अधिगम की कठिनाई के कारणों की जानकारी किसके माध्यम से की जाती है? उपचारात्मक परीक्षण, निष्पत्ति परीक्षण या निदानात्मक परीक्षण या उक्त सभी। भाषा शिक्षण में कमजोरी के कारण डायग्नोस्टिक में जाते हो आप, वहां जाके आप क्या पता करते हो कि इसमें जो इसके पेट में जो समस्या है वो क्या-क्या समस्याएं हैं। तो ये किसके माध्यम से? निदानात्मक परीक्षण के माध्यम से।
तो छात्र की भाषा शिक्षण में कमजोरी के कारण या अधिगम की कठिनाई के कारण का पता लगा। तो कारणों का पता किसके माध्यम से किया जाएगा? समझ आ गया? निदानात्मक परीक्षण के माध्यम से। जांच होगी पहले उसकी। यह लड़की तो निरी गाय है। अब बताइए लड़की गाय हो सकती है क्या? नहीं, लेकिन उसके जो लक्षण है वो गाय के जैसे है। हाँ, एमसीक्यू वाली बुक आ रहेगी स्टडी गार्डन, बहुत जल्दी आएगी। हाँ, यही टाइम रहेगा, इसके बाद में ही कराऊंगा, ठीक है ना। हाँ, तो लक्षण लक्षणा, क्योंकि उसके जो लक्षण है वो गाय के जैसे, गाय सीधी है वो भी बेचारी सीधी है, इसलिए लक्षण लक्षणा है। पुस्तक पुस्तक प्राणी व सूत्र विधि निम्न में से किस शिक्षण विधि के ही दूसरे रूप है? अब ये चीज तो बताने की मुझे जरूरत नहीं है, आप सबको पता होना चाहिए, ये चीज तो बताने की आवश्यकता नहीं होनी चाहिए। इसका उत्तर तो आपको गलत नहीं देना किसी को भी, बहुत ही सरल प्रश्न है, ये गलत नहीं होना चाहिए। अरे सूत्र है, या तो आप सूत्र बताओगे या फिर उसके उदाहरण बताओगे। सूत्र बता रहे हो इसका मतलब नियम बता रहे हो, उदाहरण बता रहे हो इसका मतलब आगमन हो जाएगा, तो ये निगमन विधि होगी। सूत्र विधि या पुस्तक प्रणाली निगमन विधि को कहते हैं। उदाहरण होता तब आगमन विधि हो जाती। हाँ आगे देखो, आगे देखिए, समवाय विधि के तीन समवायों में शामिल नहीं है। सोच के उत्तर देना, तुक्के मत मारना इसमें, ठीक है। हाँ, समवाय विधि के तीन समवायों में शामिल नहीं है। कौन सा शामिल नहीं है? हम्म, क्या उत्तर दोगे इसका? समवाय विधि में एकमात्र बबीता बासवाल उत्तर डी दे रही है, बाकी सबका उत्तर क्या आ रहा है? ए आ रहा है, जो बिल्कुल गलत है। एकमात्र बबीता जी ने उत्तर बिल्कुल सही दिया है, बाकी सबका उत्तर बिल्कुल गलत है। अरे मैं पहले ही शुरू में ये बात कह दी थी कि तुक्का मत मारना, इनमें सब में वातावरण वातावरण विकास जुड़ गया, उद्योग अकेला आ गया, आपने सोचा ये इसका उत्तर होगा, ये गलत है, ठीक है। तो इसलिए इसका सही उत्तर आपको उद्योग नहीं, संवेगात्मक विकास का समवाय विधि से क्या मतलब है? उद्योग का है। समवाय विधि में तीन संयमों को, उद्योग होगा, भौतिक वातावरण होगा। अरे आप एक चीज बताओ, आप कोई भी काम करना चाहते हो, आप कोई भी उद्योग लगाना चाहते हो, सबसे पहले उसका क्या देखोगे? वहां का भौतिक वातावरण देखोगे, वहां का सामाजिक वातावरण देखोगे, इनका संवेगात्मक विकास से क्या लेना देना है।
तो इसमें उद्योग, भौतिक वातावरण और सामाजिक वातावरण तीनों हैं, लेकिन संवेगात्मक विकास का इससे कोई लेना देना नहीं होता। क्या किसी बच्चे का संवेगात्मक विकास कर रहे हो क्या? समवाय विधि, एक दूसरे से जोड़कर पढ़ना, और एक दूसरे से जोड़कर किसी चीज को रख रहे हो, समवाय करा रहे हो, तो आपको उद्योग चलाना है तो वहां का सामाजिक वातावरण भी देखना पड़ेगा, भौतिक वातावरण भी। संवेगात्मक विकास से क्या लेना देना हुआ? तो उत्तर विकल्प डी होगा इसका। हाँ। सुनील मीणा, अभी टेस्ट सीरीज में थर्ड ग्रेड के सारे टॉपिक एक साथ कवर नहीं हो सकते। हाँ, तो उत्तर इसका विकल्प चौथा होगा। दल शिक्षण विधि में निम्न में से किस सिद्धांत पर कार्य किया जाता है? दल शिक्षण में, अब दल आ गया, इसका मतलब समूह होगा, और जो सामूहिक रूप से शिक्षण होता है उसमें वैयक्तिक भिन्नता का सिद्धांत। वैयक्तिक भिन्नता कैसे हो जाएगा जब लिखी दल दिया तो? सहकारिता व सामूहिक उत्तरदायित्व का सिद्धांत, तुलनात्मक अध्ययन का सिद्धांत, या स्थूल से सूक्ष्म का सिद्धांत। देखने से ही उत्तर आ रहा है, बिल्कुल सबका उत्तर सही है। हाँ, अनीता कलाल जी, टेस्ट होता है, टेस्ट सीरीज होती है, ठीक है। Hindi By Sahadev Choudhary के नाम से एक ऐप है, उसमें आप जाओगे, टेस्ट सीरीज है, special third grade test series, वहां पर इसको लेके फिर किया जाता है। हाँ बिल्कुल, सहकारिता व सामूहिक उत्तरदायित्व का सिद्धांत दल शिक्षण विधि में कार्य करता है, दल शिक्षण विधि के सिद्धांत पर कार्य करता है। समझ आ गया? तो आज के लिए इतना ही, ठीक है। कल जो टेस्ट हुआ था उसका वीडियो सोल्यूशन रात को नौ बजे वाली क्लास में होगा। तब तक के लिए मेरे सभी प्यारे बहन भाइयों को नमस्कार, धन्यवाद, जय श्री कृष्णा, राधे राधे।